तो भाई लोगों, उदाहरण तो आपने देख ही लिया। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं DASHA CHARACTER की एबिलिटी, जो कि काफ़ी खतरनाक कैरेक्टर है और इसकी चार चार एबिलिटी है।
Are you comedy me?
मैंने इससे पहले एक और वीडियो बनाया था, लेकिन उस वीडियो में मैंने इसकी सिर्फ आपको एबिलिटी बताया था। इस वीडियो में हम इसकी एबिलिटी का टेस्ट करने वाले हैं कि इसकी एबिलिटी क्या है।
मस्त प्लान है।
तो वीडियो में बने रहना एंड तक। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसकी चार चार एबिलिटी है। इन चारों एबिलिटी का टेस्ट हम वीडियो के अंदर करने वाले हैं। गाइज आप देख सकते हो चार एबिलिटी है। अब मैं आपको मैच के अंदर बताता हूँ कि इसकी एबिलिटी क्या है। क्या आप भी मेरी तरह फ्री में डायमंड और एलाइट पास लेना चाहते हो? तो आओ एक मस्त सी ट्रिक बताता हूँ। गूगल पर सर्च करो W W dot SkillClash dot com, जहाँ पर आप एट पूल, रमी, कैरम और लूडो जैसे ढेर सारे इंटरेस्टिंग गेम खेल सकते हो, वो भी फ्री में। और free fire में डायमंड टॉपअप करने के लिए ये वेबसाइट बेस्ट है, क्योंकि आप जीते हुए पैसे फटाफट ट्रांसफर कर सकते हो यूपीआई और अमेजन पे से। यहाँ तक कि अपने जी एफ वी एफ का रिचार्ज भी करवा सकते हो। हाँ, सबसे यूनिक बात तो ये है कि यहाँ हारने वाले को भी पैसे मिलते हैं। अभी SKILLCLASH पर 1.5 करोड़ से ज़्यादा एक्टिव प्लेयर्स है। तो दोस्तों वेट किसका कर रहे हो, तुरंत SKILLCLASH पर जाओ, अपने फ्रेंड्स को रेफर करो, उनके साथ टूर्नामेंट खेलो और ढेर सारे पैसे कमाओ। स्पेशल टूर्नामेंट्स में लैपटॉप, मोबाइल, ईयरफोन जैसे प्राइजेस भी जीतने का मौका पाओ। है ना कमाल की बात। तो लिंक डिस्क्रिप्शन और यहाँ पर आप देख सकते हो कि कोई भी कैरेक्टर है यहाँ पर खड़ा हुआ है। यहाँ से हम कूदे और हमारी एचपी कितनी बचती है आप ध्यान से देखना। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि 10 एचपी हमारी बची है। ये तो कोई भी कैरेक्टर से हम ऊपर से नीचे कूदते हैं तो इतनी एचपी बचती है। अब अपनी यहाँ पर आ चुकी है DASHA CHARACTER और इसकी मदद से हम ऊपर से नीचे कूदे तो आप देख सकते हो कि 105 एचपी बची है। मतलब कि DASHA CHARACTER ने जो ऊपर से नीचे गिरने का डैमेज है उसको 50% कम कर दिया है। ये रही DASHA CHARACTER की पहली एबिलिटी। अब बात करते हैं दूसरी एबिलिटी की। तो यहाँ पर किसी भी कैरेक्टर को लाए, ऊपर से नीचे कूदे, उसके बाद जो उठा उसमें हमें समय लगा। यहाँ पर आप एक और बार देखना कि किस तरीके से हमें समय लगता है। हम यहाँ पर ऊपर है, अब नीचे कूदेंगे और उठेंगे तो यहाँ पर थोड़ा समय लग रहा है। यदि आप DASHA CHARACTER का यूज़ नहीं करते हो तो आपको समझ में नहीं आएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो DASHA CHARACTER की मदद से हम ऊपर से नीचे कूद रहे हैं तो काफ़ी जल्दी ये उठ रही है। अब गाइज ये वाले एंगल से देखना आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर हम सिंपली DASHA CHARACTER को लेकर कूदे और एकदम से नीचे होकर एकदम से ऊपर हो रही है, जो कि नीचे ऊपर से नीचे गिरने के बाद जो आपकी स्पीड है उसको 80% बढ़ा देती है उठने की। तो गाइज यहाँ पर आप समझ सकते हो कि आप कहीं भी ऊपर से नीचे होते हो और जो उठने का समय है उसको 80% कम कर देता है। ये तो रही DASHA CHARACTER की दूसरी एबिलिटी। अब बात करते हैं इसकी तीसरी एबिलिटी की। तो इसकी तीसरी एबिलिटी क्या है? DASHA CHARACTER आपके गन की एक्यूरेसी को 10% तक बढ़ा देती है। ऐसा ही एक कैरेक्टर है डीबी, जो कि आपकी गन की एक्यूरेसी को 45% तक बढ़ा देता है। लेकिन DASHA CHARACTER की 3-4 एबिलिटी है, इसके कारण ये आपकी गन की एक्यूरेसी को 10% बढ़ा देती है। गाइस 10% भी बहुत होता है। एक्यूरेसी से क्या होता है कि एनिमी के हेड के राइट साइड जो गोली जाती है वो हेड पर ही कनेक्ट हो जाती है और जो बॉडी के राइट साइड से जाती है वो ज़्यादा से ज़्यादा गोली बॉडी पर कनेक्ट हो जाती है। तो आप समझ ही सकते हो कि DASHA CHARACTER आपके गन की एक्यूरेसी को बढ़ा देता है। यदि आपके पास कोई भी डबल एक्यूरेसी वाली गन स्किन नहीं है तो आप डीबी कैरेक्टर के साथ साथ DASHA CHARACTER का यूज़ कर कर देखना, आपको भी काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा, वहाँ पर आपके हेड भी काफ़ी ज़बरदस्त लगेंगे और आप जो एनिमी को बॉडी मारोगे उसमें भी ज़्यादा से ज़्यादा गोली एनिमी की बॉडी पर कनेक्ट होगी। तो ये तो रही DASHA CHARACTER की तीसरी एबिलिटी। अब बात करते हैं इसकी चौथी एबिलिटी की। तो ये क्या करती है कि जो आपके गन के रिकॉइल है उसको दस परसेंट कम कर देती है। आपको तो रिकॉइल का मतलब पता ही होगा, यदि हम लगातार किसी भी एनिमी के ऊपर फायर करते हैं तो हमारी गोली उसके आइट साइड जाने लगती है धीरे धीरे कर कर। तो रिकॉइल क्या करता है, जो आइट साइड गोली होती है उसको कम कर देता है और एक्यूरेसी क्या करती है, ज़्यादा से ज़्यादा गोली एनिमी के ऊपर कनेक्ट करती है। तो रिकॉइल प्लस एक्यूरेसी ज़्यादा से ज़्यादा गोली आपकी एनिमी के ऊपर लगने वाली है। तो गाइज इससे क्या होगा कि एनिमी को आप ज़्यादा मारोगे और एनिमी आपको कम ही डैमेज दे पाएगा। आप एनिमी को ज़्यादा डैमेज दे सकते हो क्योंकि ये आपकी एक्यूरेसी भी दस परसेंट बढ़ा देगी और जो रिकॉइल है वो दस परसेंट कम कर देगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा गोली एनिमी के ऊपर कनेक्ट होगी। तो गाइज DASHA CHARACTER की चार एबिलिटी है। एक तो हम कहीं से भी ऊपर से नीचे गिरते हैं, जो हमें डैमेज पड़ता है वो फिफ्टी परसेंट कम पड़ता है। दूसरी एबिलिटी क्या है, कहीं भी हम ऊपर से नीचे गिरते हैं उसके बाद जो उठने का समय है उसमें हमें अस्सी परसेंट कम समय लगता है। तीसरी एबिलिटी क्या है कि ये आपके गन की एक्यूरेसी को दस परसेंट बढ़ा देती है। और चौथी एबिलिटी क्या है कि ये आपके गन के रिकॉइल को दस परसेंट कम कर देती है। तो रिकॉइल कम रहेगा तो एनिमी से ज़्यादा से ज़्यादा गोली कनेक्ट होगी और एक्यूरेसी ज़्यादा रहेगी तो एनिमी के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा गोली कनेक्ट होगी। तो गाइज ये कैरेक्टर एक बहुत ही ज़बरदस्त कैरेक्टर है और ये हमें गोल्ड में देखने को मिल जाता है और ये एक पैसिव स्किल कैरेक्टर है। तो हम आलोक, क्रोनो, वुकोंग किसी भी साथ इस कैरेक्टर का यूज़ कर सकते हैं। तो आप समझ ही सकते हो कि ये कैरेक्टर काफ़ी ज़बरदस्त कैरेक्टर है। और DASHA CHARACTER में आपको चार चार कैरेक्टर की एबिलिटी देखने को मिल जाती है, चार कैरेक्टर की नहीं मिलती है, इसकी ही चार एबिलिटी है। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त कैरेक्टर है। और यदि आपने इसे अभी तक नहीं खरीदा तो गाइज इसे खरीद कर इसका यूज़ करना, आपको भी बहुत ही ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा। तो यदि ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना। अभी मैंने अपने दोस्त के साथ लूडो खेला और देखो उसके पैसे भी आ गए। आप भी कैश डिपॉजिट करके लाखों जीत सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी साइन अप करो।